सभी को TEAM IAS यूट्यूब चैनल की तरफ से नमस्कार। उम्मीद करते हैं कि 68th bpsc interview की तैयारी आप लोगों ने थोड़ी बहुत शुरू कर दी होगी। जैसे कि आप लोगों को पता है कि 68th bpsc mains का रिजल्ट इसी महीने एक्सपेक्टेड है। मोस्ट लाइकली इस महीने के लास्ट वीक में 68th bpsc mains result can be declared. आज का जो हमारा वीडियो है that is regarding probable cut off for 68th bpsc mains. इस वीडियो में बने रहिएगा, क्योंकि हम लोग बहुत ही साइंटिफिक तरीके से based on the factual evidences हम लोग एनालिसिस करेंगे कि what exactly could be the cut off for 68 bpsc mains. हम लोग सब्जेक्ट वाइज और जो क्वेश्चन वाइज है यानी सेक्शन वाइज हम लोग उस पर बात करेंगे कि क्या स्कोर ऑप्टिमम मार्क्स हो सकता है जो उठ सकता है अलग-अलग जो सेक्शंस हैं in GS paper 1 and GS paper 2, और उसके अलावा एसे के बारे में भी हम लोग बात करेंगे। उससे पहले कि हम लोग मेन कंटेंट शुरू करें, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, आ, जो बेल आइकन है उसको प्रेस करें। Please also like and comment. So let's start with the content. देखिए, सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा बैकग्राउंड लेते हैं, उससे 68 bpsc mains का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है उसको समझने में आसानी होगी। 66th bpsc में देखिए 689 सीट्स वर देयर, और जो मेंस में जो सफल कैंडिडेट हुए हैं वह 1838 candidates were successful in the mains stage and therefore 1838 candidates were called for interview. अब आप देखिए कि मेंस का जो रिजल्ट आया है 66 का, तो 689 सीट्स जो है इसके कंपैरिजन में आप देखिए कि 2.67 टाइम्स जो interview call है वो आया है, that is 1838 interview call. So that is रफली 2.67 टाइम्स। और इसमें अगर हम अनरिजर्व्ड मेल की बात करें तो मेंस का कट ऑफ जो गया है that is 454 marks. 67th bpsc की बात करें तो इसमें 802 सीट्स वर देयर और इसमें 2104 interview call आया है। So you can say that out of 802 seats mains में जो रिजल्ट आया है that was 2.62 times approx of the total number of seats. 2104 लोगों का interview call आया था। और इसमें अनरिजर्व्ड मेल का अगर आप देखिए कट ऑफ जो था मेंस में that was, और अकॉर्डिंगली हर कैटेगरी में मार्क्स उसी हिसाब से एडजस्टेड था। अभी हम लोग जो बात करना चाह रहे हैं that is regarding 68 bpsc mains. इसमें देखिए कि 324 seats are there, that is approx number of seats. और अगर हम लोग 66th bpsc का और 67 bpsc का एक जो मीडियम निकाल लें तो एक ये आता है कि लगभग 2.6 टाइम्स, एक, एक, एक एवरेज निकाल लें हम लोग तो वही आता है। तो 324 इंटू 2.66 टाइम्स, तो 843 कैंडिडेट्स का लगभग interview call आने की पॉसिबिलिटी है।
So this is the possibility कि लगभग 850 कैंडिडेट का, 843 कैंडिडेट्स का interview call आएगा, यानी कि वह मेंस एग्जाम में सफल होंगे। अब सवाल उठता है कि हम लोग यह जानने का प्रयास कर रहे हैं कि क्या मेंस का CUTOFF होगा। आइए हम लोग सब्जेक्ट वाइज उस पर एक ब्रीफ ओवरव्यू लेते हैं कि क्या CUTOFF हो सकता है। सबसे पहले जनरल स्टडीज वन की बात करें तो इसमें प्लीज अंडरस्टैंड कि हम लोग जो है जो रिपीटेड क्वेश्चंस है उसको ध्यान में लेंगे। Do understand कि जहां भी रिपीटेड क्वेश्चंस होंगे वहां पे कैंडिडेट्स जो मेंस एग्जाम में अपीयर किए हैं उनको लिखने में आसानी हुई होगी, और जो न्यू क्वेश्चंस जिसको मैं टफ क्वेश्चंस के कैटेगरी में डालूंगा तो वहां पे लिखने में दिक्कत हुई होगी। सो उसको भी हम लोग देखते हैं। तो देखिए जो कंपलसरी सेक्शन है जनरल स्टडीज वन का, सेक्शन वन आप देखिए यह कंपलसरी था। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 यह क्वेश्चन नया नहीं है, आपको पता है इसके बारे में। यह question you can say this is a repeated question. उसके अलावा जो बिरसा मुंडा मूवमेंट है, this question is repeated. Indigo revolt आप मेंस के लिए ऐसा नहीं पढ़ते हैं, but you study for prelims. तो इसमें चूंकि आपको सेवेंटी से एटी वर्ड्स लिखना था तो इसको भी आपने मैनेज किया होगा बहुत हद तक। हालांकि this question would have been tough for many to write beyond doubt. फिर आपका Patna clump painting, this was repeated question, इसको लिखने में आपको दिक्कत नहीं हुई होगी। And development of caves in eastern India in ancient times, इसको लिखने में आपको दिक्कत हुई होगी बियॉन्ड डाउट। तो आप कह सकते हैं कि इस सेक्शन में देखिए कि तीन क्वेश्चंस जो हैं वह clearly they are they had been asked in the previous year, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। यह क्वेश्चन जो है indigo revolt fairly easy I would say, I would not say tough. और development of caves in eastern India in ancient times, तो इस तरह का क्वेश्चन bpsc पहली बार दिया, तो इसको आप, आप टफ कैटेगरी में रखेंगे। Do understand कि इस तरह के क्वेश्चन में अगर आपको लगभग 22 से 24 मार्क्स अगर आ जाते हैं तो that would be very good score. ऐसे मुझे लगता है कि इसमें से इंडिगो रिवॉल्ट जो है यह क्वेश्चन नया है मेंस के संदर्भ में, और development of caves in eastern India यह भी क्वेश्चन नया है। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि 20 से 22 मार्क्स जो हैं यह एक अच्छा नंबर कहा जाएगा, 20 से 22 मार्क्स विथ सर्टन वेरिएशंस। उसके अलावा देखिए क्वेश्चन नंबर टू का जो है तो इंडियन नेशनल मूवमेंट के बारे में जो बात है यह क्वेश्चन रिपीटेड है, आपको इसको लिखने में दिक्कत नहीं हुई होगी। अगर आपको यहाँ पे विकल्प ये अच्छा नहीं लगा तो जो टेक्निकल एजुकेशन जो कि ब्रिटिश के समय में था और क्या इसका इम्पैक्ट हुआ है, तो यह क्वेश्चन भी पूछा गया है, तो इसको लिखने में आपको दिक्कत नहीं हुई होगी। ऐसे क्वेश्चन में आपको रफली 22 मार्क्स अगर आ जाता है तो I think this would be a very good performance. Question number third देखिए तो थ्री ए का development of temples in North India, this was a new question, लिखने में यहाँ दिक्कत हुई होगी बहुत लोगों को, लेकिन इसका विकल्प आपको था कि that is the idea of रविंद्रनाथ टैगोर जो है, तो इसको आप आसानी से लिख सकते थे, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो आप कह सकते हो कि यह ऐसा सेक्शन है कि ओवरऑल जो है आपको 65 मार्क्स यह दे सकता है, अगर कॉपी अच्छे से लिखी गई है, आपकी तैयारी होगी। With what I am saying is that the that is the previous year questions अगर आपका क्लियर होगा मेंस का तो। आगे चलते हैं, फिर आप आ जाइए सेक्शन टू में आ जाइए, तो यहाँ पर थोड़ा टफनेस बिल्कुल है। जो कंपलसरी क्वेश्चंस हैं इसमें जो eighteenth national scouts and guides jamboree organise जो है यह टफ है। यह पहली बार बहुत सारे स्टूडेंट्स को सुनने में आया होगा, दिस क्वेश्चन वाज टफ। उसके अलावा आप देखिए यूएन का जो एसडीजी गोल 16 है, तो यह भी क्वेश्चन थोड़ा डायनामिक है, हालांकि थोड़ा बहुत जिनको भी आइडिया होगा तो 70-80 वर्ड्स इसको लिखने में दिक्कत नहीं हुई होगी, हालांकि इजी भी नहीं होगा बियॉन्ड डाउट। उसके अलावा देखिए right based e service delivery scenario of Bihar जो है इसको लिखा जा सकता है, लेकिन उतना ईजी नहीं होगा, बहुत ही डायनामिक क्वेश्चन है, 70-80 वर्ड्स जो है आ, लिखने में थोड़ा टफ तो जरूर रहा होगा। उसके अलावा solar power generation in the state of Bihar इसको लिखा जा सकता है, बिहार इकोनॉमिक सर्वे से ये सवाल है, इसको लिखने में उतनी दिक्कत नहीं होगी। और आ, बिहार सात निश्चय पार्ट टू यह क्वेश्चन एक्सपेक्टेड था। तो इस सेक्शन में जो है आप रफली आप कहिए तो इसमें आपको 22 मार्क्स, 20 से 22 मार्क्स लाने में इतनी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हालांकि question number one is very tough, बहुत सारे स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन को लिखने में उन्हें दिक्कत हुई होगी या उसे छोड़ भी दिए होंगे। उसके अलावा जो बी सी डी ई जो है इसको आप लिखे होंगे, कुछ ना कुछ जरूर लिखे होंगे। उसके अलावा जो क्वेश्चन नंबर फाइव में ए और बी में, तो यह वाला क्वेश्चन जो है रिगार्डिंग यूजीसी, इसमें अगर आपको दिक्कत हुई होगी तो जो basic structure of the constitution है यह क्वेश्चन आपका रिपीटेड है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया होगा regarding the doctrine of basic structure, और यहाँ आपको अच्छे मार्क्स आ सकते हैं। अगर आप यहाँ पे अच्छे से लिख देते हैं तो यहाँ पर आपको 24 marks, it would not be surprising कि इतने मार्क्स आपको आ जाएंगे। यह पॉसिबल है, यहाँ से आ सकता है। उसके बाद अगर आप आइए अगले क्वेश्चन में, तो जी ट्वेंटी समिट जो हो रहा है भारत में, यहाँ से क्वेश्चन एक्सपेक्टेड था। बहुत लोगों ने, आप लोगों ने पहले से इसके आंसर को तैयार किया होगा, स्ट्रक्चर को तैयार किया होगा। और उसके अलावा जो करंट अफेयर्स में यूएन की भूमिका अगर आप देखिए तो अर्थक्वेक जो आया था in Syria and in Turkey, तो इससे भी आप लोग अवगत होंगे। तो इस सेक्शन में भी आपको उतनी दिक्कत नहीं हुई होगी। यहाँ से 22 मार्क्स फेच करना उतना मुश्किल मुझे नहीं लगता है कि यहाँ पे रहेगा, क्योंकि ये एक्सपेक्टेड एरिया है।
अगर हम लोग बात करें डीआई सेक्शन का, तो डेटा इंटरप्रिटेशन इस बार एक्सपेक्टेड लाइंस पे था। बहुत सारे कैंडिडेट्स ने 72 में 72 स्कोर किया होगा, लेकिन सपोज मान लीजिए मैं लेकर चलता हूं कि आपके 60 से 65 मार्क्स इस सेक्शन में हैं, सपोज मान लीजिए, तो कुल मिलाकर आप देख सकते हैं कि जीएस वन में जो है अगर आप सिक्सटी सेवन्थ का पैटर्न देखें तो जो भी अच्छी कॉपी है most of them have got around 175 plus minus इसमें हो सकता है, इसमें आपको 175 से 180 मार्क्स जो है यह जीएस वन आपको दे सकता है। Do understand कि जब क्वेश्चन पेपर जो है this was lengthy beyond doubt, this was lengthy, तो पेपर को फिनिश करने में बहुत लोगों को दिक्कत हुई होगी, क्योंकि जो कंपलसरी क्वेश्चन है वहां पर जो है आपको दिक्कत आई होगी कि किस तरह से आप जो है वर्ड लिमिट को कंट्रोल करो। Compulsory questions would have been really tough, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि 175 से 180 मार्क्स इसीलिए रहेंगे क्योंकि जो 38 मार्कर क्वेश्चंस अगर आप देखिए हिस्ट्री में, जहां कंपलसरी नहीं, जहां आपके पास विकल्प है कि किसी दो क्वेश्चन में एक क्वेश्चन को करना है, तो हिस्ट्री में and also in the current affairs portion आपके लिए वहां पर बहुत ज़्यादा चॉइस था, तो उस कारण से आपको फायदा हुआ होगा। जीएस टू पर आते हैं। जीएस टू पर एक बार लोग ब्रीफ बात करें तो कंपलसरी क्वेश्चन है, तो इसमें जो है डायनामिक सेकुलरिज्म इन इंडिया, यह क्वेश्चन भी आप कह सकते हैं कि पूछा गया है। ऐसा नहीं है कि यह question out of the box है। अगर आपका बेसिक बुक्स क्लियर है तो आप इस पर 70-80 वर्ड्स में बहुत अच्छे आंसर लिख सकते हो। उसके अलावा जो है दूसरा question that is regional politics जो है यह क्वेश्चन रिपीटेड है। उसके अलावा जो positive directions in the constitution of India that is the directive principles of state policies जो है यह क्वेश्चन रिपीटेड है। फिर आप क्वेश्चन नंबर डी पर आ जाइए तो judicial review jurisdiction of the Supreme Court, यह क्वेश्चन भी आपका रिपीटेड है और यह बेसिक बुक से है, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो आउट ऑफ द बॉक्स है। और उसके अलावा Bihar has witnessed improvement in its political culture, यह क्वेश्चन भी आप कह सकते हैं एक तरह से रिपीटेड है। तो इस क्वेश्चन में, इस एरिया में जो कंपलसरी क्वेश्चन है आपको उतनी दिक्कत नहीं हुई होगी और मुझे लगता है कि यहाँ 22 मार्क्स लाने में दिक्कत नहीं हुई होगी, प्रोवाइडेड आपने दो चीज़ों को फॉलो किया होगा। पहला है word limit, you understand word limit बहुत इंपॉर्टेंट है, और दूसरा है टाइम लिमिट। अगर आपने टाइम लिमिट को फॉलो किया होगा तो इस क्वेश्चन में आपको 22 मार्क्स ऑप्टिमम मार्क्स है मुझे लगता है। फिर आप आ जाइए तो यहाँ पर जो जोनल काउंसिल्स है, यह क्वेश्चन नया है, इस क्वेश्चन को लिखने में दिक्कत हुई होगी, लेकिन अच्छी बात यह है कि आपके पास विकल्प था कि कास्ट इन इंडियन पॉलिटिक्स, यह क्वेश्चन पिछले ईयर्स में कई बार आ चुका है, तो यहाँ पर आपके पास एक विकल्प है, इसको आप बहुत अच्छे से लिख सकते थे। आगे चलते हैं और इसमें देखिए जो सेक्शन वन इंडियन पॉलिटी का है तो इलेक्शन कमीशन के बारे में सवाल कई बार bpsc पूछ चुका है और इसमें जो एक टैग क्वेश्चन है that is pre session, TN session and post TN session era, इसको भी आप लिख सकते हैं। बेसिक बुक से आपको बहुत सारे पॉइंट्स यहाँ मिल जाएंगे और जो करंट के इश्यूज को यहाँ लिखें तो आप बहुत अच्छे नंबर यहाँ आ सकते हैं। अगर आपको किन्हीं कैंडिडेट को इसमें दिक्कत हुई होगी तो राज्यसभा का जो एक, एक टॉपिक है यह भी जो है, ये भी अप्रोचेबल है। तो मुझे लगता है कि यह ऐसा क्वेश्चन है जिसमें कि 22 मार्क्स लाना is not that tough, although I understand कि जी एस टू में जो पेपर चेकर्स हैं सिक्सटी सेवन का ट्रेंड देखें तो वो लोग ज़्यादा मार्क्स दिए नहीं हैं, लेकिन फिर भी एक फेयर एजम्पशन हम लोग कर सकते हैं कि इसमें 22 मार्क्स दिया जा सकता है। फिर हम लोग सेक्शन टू पर आ जाइए तो कंपलसरी क्वेश्चन जो है regarding the national logistics policy 2022, this was tough, यह इजी नहीं हुआ होगा लिखने में, बहुत टफ होगा ये। उसके अलावा अटल इनोवेशन मिशन के बारे में है, यह भी इजी नहीं होगा हुआ होगा लिखने में, 70-80 वर्ड्स लिखने में बहुत दिक्कत आई होगी। फिर जो कंपलसरी क्वेश्चन में आप आ जाइए तो अर्बनाइजेशन इन bihar जो है इसको लिखा जा सकता है, आप इसको अच्छे से लिखे होंगे होपफुली मोस्ट ऑफ देम। फिर जो डी है दैट इज कंपलसरी क्वेश्चन में इंडियन ओशियन डाइपोल मूवमेंट, यह जिनका ज्योग्राफी होगा उनके लिए आसान हुआ होगा, लेकिन जिसका जिनका नॉन ज्योग्राफी बैकग्राउंड होगा तो लिखने में दिक्कत हुई होगी, हालांकि एनसीईआरटी बेस्ड है लेकिन यह लिखने में दिक्कत हुई होगी beyond doubt. And the last question जो है कंपलसरी में आप देखिए तो rural urban digital divide in India जो है तो इसको लिखा जा सकता है। यह ऐसा एरिया है जिसमें कि अगर आपको 20 मार्क्स आ जाते हैं तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा ये परफॉर्मेंस होगा। यह 18 भी जा सकता है क्योंकि हम लोग देखे हैं कि मार्क्स में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन रहता है। अगले क्वेश्चन में India's global trade engagements in 2022 very tough, इसको लिखने में बहुत दिक्कत हुई होगी। अगर आपने इसको अटेम्प्ट नहीं किया है तो ट्राई का एक जो क्वेश्चन है ट्राई वाला, जिसमें कि जो आ, फ़ोन की डेंसिटी होती है तो ऑल इंडिया एवरेज क्या है और bihar का क्या एवरेज है, तो इस पर आप लिख सकते हो, लेकिन इस पर 400 वर्ड्स लिखने में बहुत दिक्कत आया होगा मुझे लगता है। तो यह क्वेश्चन उतना इजी नहीं है, बोथ चाहे आप जो ट्रेड इंगेजमेंट वाला देखिए या ट्राई वाला है, दोनों को लिखने में दिक्कत हुई होगी, इधर वन जो भी आप चूज किए होंगे। ये कि 15 से 18 मार्क्स जो है यह फेयरली गुड स्कोर होगा, हालांकि इससे कम भी हो सकता है क्योंकि बहुत टफ क्वेश्चन है ये। अगर आप देखिए ब्लू इकोनॉमी वाला और जो रॉ मटेरियल वाला, तो blue economy is tough no doubt, लेकिन यह जो है आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है, तो इसको अगर आप अच्छे से लिख दीजिए तो 20 मार्क्स एक फेयर एजम्पशन कहा जा सकता है। ब्लू इकोनॉमी हालांकि टफ है, लेकिन यह जो क्वेश्चन है रिगार्डिंग द रॉ मटेरियल्स, इसको आप लिख सकते थे, तो यहाँ पर आपको इतने नंबर आ सकते हैं। तो इस सेक्शन में जो है मुझे लगता है कि एनीथिंग क्लोज टू 45 से 50 मार्क्स would be a very decent score, लेकिन यहाँ पे मार्क्स कम दिए जाते हैं जैसा सिक्सटी सेवन्थ में देखा गया है। अगर आप अब सेक्शन सी यानी कि साइंस टेक में आ जाइए तो indigenisation of technology in Indian context, इसको लिख सकते हैं आप, लेकिन ये क्वेश्चन नया है और एग्जाम कंडीशन में एकाएक सोच कर सेवेंटी एटी वर्ड्स लिखना टफ हुआ होगा। उसके अलावा देखिए कि India's nuclear energy programme, this has been asked in the previous year, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, इसको आप अटेम्प्ट किए होंगे अच्छे से। फिर इंटरनेट और इंट्रानेट के बीच में डिफरेंट, दिस वाज टफ, क्योंकि एग्जाम कंडीशन में वहाँ आसान नहीं होता है इस तरह के जो, जो out of the box question है उनको लिखना। उसके बाद technology driven modernisation of Bihar जो है इसको लिखा जा सकता है बिहार इकोनॉमिक सर्वे से, बहुत सारे पॉइंट्स आपको सेवेंटी एटी वर्ड्स में तो आप लिख ही सकते हैं इसको। और उसके बाद यह जो क्वेश्चन है तो nano technology in health sector, इसको आप लिख सकते हैं। तो यह ऐसा सेक्शन है, इसमें आपको बाईस मार्क्स, अगर अच्छी कॉपी रहेगी तो बाईस मार्क्स इवैल्यूएटर दे सकते हैं। Although I must add here कि सिक्सटी सेवन्थ में देखा जाए तो बहुत ही हार्ड मार्किंग हुई है, बहुत ही टफ मार्किंग हुई है, तो बाईस मार्क्स जो हो यह लाना आसान नहीं होगा। अगर आप देखिए साइंस टेक में देखिए तो इसमें जो है advancement in the field of computer communication and technology, आ, इसको आप कर सकते हैं, इसको करने में उतनी दिक्कत नहीं है, हालाँकि क्वेश्चन उतना इजी भी नहीं है। आ, कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे जो इस तरह के क्वेश्चन को पहले से तैयार कर रखे होंगे, आप कर सकते थे। और यह जो क्वेश्चन बी है इसको आप बिल्कुल कर सकते हैं, आ, जो पोर्टेबल वाटर है और किस तरह से साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट को यूज करना है, तो इसको आप कर सकते थे। यह ऐसा क्वेश्चन है कि आपके लिए ए और बी दोनों में विकल्प खुला था और ऐसे क्वेश्चन में आपको बीस मार्क्स अगर आ जाते हैं तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा स्कोर होगा, डिसेंट स्कोर होगा। तो यह आप ऐसा हो सकता है। मुझे लगता है कि जो मार्किंग पैटर्न सिक्सटी सेवन का है, चूंकि पेपर चेकर्स लगभग वही होंगे जो सिक्सटी सेवन में थे, सिक्सटी एट की कॉपी वैल्यूएट कर रहे होंगे, तो ऑप्टिमम मार्क्स मुझे लगता है अच्छी कॉपी में one thirty five subject to margin of error plus minus हो सकता है। तो ऐसे में देखिए कि, अ, सात सौ से आठ सौ वर्ड्स में लिखना था एक ऐसे को, और तीन क्वेश्चन, अ, तीन एसेज थे। तो इसमें देखिए जिनका ऑप्शनल फिलॉसफी होगा तो उनको यहाँ पर एज मिला होगा। तो मैं उनकी बात करूँगा जिनका कि फिलॉसफी ऑप्शनल नहीं है और जिनके लिए आउट ऑफ द बॉक्स इस तरह के टॉपिक्स आए होंगे। तो मुझे लगता है कि जो पहला क्वेश्चन है कि forest creates its own trees, it does not wait for the people to throw seeds, some sense you might have been able to make out of this topic, और आपको दस पंद्रह मिनट में कुछ ना कुछ कंटेंट जरूर मिला होगा। सात सौ आठ सौ वर्ड्स में लिखने में बहुत दिक्कत हुई होगी, बियॉन्ड डाउट। फिर जो टॉपिक टू है कि साहित्य ज्ञान का केवल एक स्रोत ही नहीं है, साथ ही यह नैतिक और सामाजिक क्रिया का भी एक रूप है। आसान नहीं है सात सौ आठ सौ वर्ड्स लिखना ऐसे टॉपिक में। और थर्ड जो है perform your obligatory duty because action is indeed better than inaction. Question देखने में भले ही आसान लगे, सात सौ आठ सौ वर्ड्स में लिखना बहुत मुश्किल है। And question four also, good art should illuminate your our experience और reveal truths. This also is a tough question. सात सौ आठ सौ words in quality, it's not easy to write.
और तो मुझे लगता है कि इस सेक्शन में अगर किन्हीं का 50 मार्क्स आता है, मुझे ऐसा लगता है, एजम्पशन है, तो this would be a very decent marks. I suppose it could be very decent marks, ज़्यादा भी जा सकता है। अगर हम सेक्शन 2 की बात करें तो अगेन यू फाइंड कि यहाँ भी क्वेश्चन आसान नहीं है। We are not makers of history, we are made by history. 700-800 words में लिखना वेरी टफ है। अब internet has turned our world into global village, इसको बहुत अच्छे से लिखा जा सकता है, बहुत सारे लोगों ने इसको अच्छे से लिखा होगा। Thought is the base of life, इसको भी लिखा जा सकता है। Yet seventy seven hundred to eight hundred words not easy. And education seeking change after Covid, इसको लिखा जा सकता है। यह ऐसा सेक्शन है कि इसमें 60 टू 70 मार्क्स अगर अच्छे से लिखा जाए तो आ, इसमें पॉसिबिलिटी बिल्कुल है। लेकिन अगर आप सेक्शन 3 में आ जाइए तो सारे, अ, जो क्वेश्चंस हैं, ऐसे के टॉपिक हैं, इनमें लिखना बहुत मुश्किल है। Most of the candidates might struggle to get about 40 marks, क्योंकि आप 100 वर्ड्स लिख सकते हैं लेकिन 700-800 वर्ड्स ऐसे टॉपिक्स में लिखना बहुत मुश्किल होता है कि ऐसे का जो optimum marks it may be somewhere around 150। एक चीज आप लोगों को ध्यान में रखना है कि जो bpsc में ऐसे आया है वह यूपीपीएससी जो है, जो एग्जाम कंडक्ट कराती है Uttar Pradesh public service commission civil service में, वहां आप देखोगे कि जो ऐसे में है वहां का जो पैटर्न है, ऐसे में आउट ऑफ 150 मार्क्स ऐसे वहां पर 150 मार्क्स का होता है। और वहां पर आप देखिए कि 120 भी दिया जाता है, 125 मार्क्स भी दिया जाता है, वन ऑफ द हाईएस्ट। और लोवेस्ट की बात करिए तो 60 से 65 मार्क्स भी आते हैं वहां पर। अगर हम यूपी का जो मार्किंग पैटर्न को ध्यान में रखें कि समवेयर अराउंड 150 प्लस और minus, this may be the marks in the in the essay paper. Expected cut off अगर हम अनरिजर्व्ड मेल कैटेगरी की बात करें तो है कि समवेयर अराउंड 175 प्लस 135 प्लस 150 be around 460 marks. और इसमें जो है आपको प्लस और माइनस का मार्जिन हमेशा रहेगा। यह अनरिजर्व्ड मेल की बात है, उसी हिसाब से हर कैटेगरी का जो मार्क्स है वह कम रहेगा। मुझे उम्मीद करते हैं कि आपको अभी का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें and please also like and comment on our videos. We shall meet shortly. Until then, goodbye.